hello guys, शायद ही दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो hitler को नहीं जानता हो। hitler इतिहास का एक ऐसा नाम है जिसके बारे में आज बच्चा बच्चा जानता है। दुनिया के सबसे क्रूर तानाशाह में से एक था hitler. फिर भी हम बता दें कि hitler एक जर्मनी तानाशाह था जिसे दुनिया के सबसे क्रूर तानाशाह में से एक माना जाता है। वो hitler ही था जिसकी वजह से द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, जिसमें लाखों सैनिकों और आम नागरिकों ने अपनी जान गंवाई थी। hitler की क्रूरता का सबसे विभद्र उदाहरण ऑशविट्ज़ कैंप है, जिसे नाजियों का यातना शिविर भी कहा जाता है। कहते हैं कि उस यातना शिविर में करीब 10 लाख लोगों ने अपनी जान गंवाई थी, जिसमें ज़्यादातर यहूदी थे। ऐसे में आप सोच सकते हैं कि अगर hitler नहीं होता तो लाखों लोगों की ज़िंदगी बच जाती। आज हम आपको एक ऐसे अंग्रेज सैनिक के बारे में बताने जा रहे हैं जो चाहता तो दुनिया तबाह करने से पहले ही hitler को मौत की नींद सुला सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। क्या आप इस सैनिक के बारे में जानते हैं? अगर नहीं तो आप मेरी ये वीडियो देखें और मैं आपको इस वीडियो में सैनिक के बारे में सभी बातें बताऊंगा और उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगे। अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
इस अंग्रेजी सैनिक का नाम था Henry Tandy. 30 अगस्त अठारह सौ इक्यानवे को जन्मे हेनरी की ज़िंदगी की कहानी भी बड़ी अजीब है। उसका जन्म किसी अस्पताल या घर में नहीं बल्कि एक होटल में हुआ था। 1910 में वो सैनिक में भर्ती हो गए थे और यहीं से उनके सैनिक जीवन की सफलता की कहानी शुरू होती है। हेनरी ने कई लड़ाइयाँ लड़ी थी और कई बार घायल भी हुए थे, लेकिन ये उनका जज्बा ही था कि हर बार वो उठ खड़े हुए थे। hitler से उनकी मुलाकात साल 1918 में फ्रांस के एक गांव में हुई थी, जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्ति पर था। हालांकि उस समय hitler भी एक सैनिक के तौर पर युद्ध में शामिल था। हुआ कुछ यूं था कि hitler घायल अवस्था में पड़ा हुआ था। उसके हाथ में बंदूक तो थी, लेकिन उस समय वह उसे चलाने में असमर्थ था। इसी बीच लड़ते लड़ते हेनरी भी किसी तरह वहां पर पहुंच गया। उन्होंने देखा कि एक सैनिक घायल पड़ा हुआ है। वो चाहते तो उसे मार सकते थे, लेकिन उन्होंने सोचा कि किसी घायल सैनिक को नहीं मारना चाहिए, इसलिए उन्होंने उसे छोड़ दिया और वे वहां से चले गए। हेनरी से जब कई सालों के बाद पूछा गया कि उनके पास hitler को मारने का मौका था, लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया था, तो उन्होंने जवाब दिया था कि उन्होंने hitler को नहीं बल्कि एक थके हुए हारे हुए सामान्य से सिपाही को छोड़ा था। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हेनरी ही hitler को जानते थे, बल्कि hitler भी उन्हें बहुत अच्छी तरह जानता था। साल 1938 में जब ब्रिटेन की प्रधानमंत्री नेविले चैम्बरलेन म्यूनिख समझौते के दौरान hitler से मिले थे, तो उनने उन्हें बताया था कि किस तरह हेनरी उसे मारने के बिल्कुल करीब थे, लेकिन उन्होंने उसे नहीं मारा था। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।